नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल vrstocks में दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि कोई अपडेट आपसे मिस ना हो सके। तो दोस्तों, आप सभी के रिक्वेस्ट में आप लोग लगातार को नीचे कमेंट करते रहते हो और मैं डेफिनेटली जो कमेंट आप करते हो उन्हीं से वीडियो सेलेक्ट करके, आई मीन स्टॉक का नाम सेलेक्ट करके वीडियो बनाना पसंद करता हूँ। तो आज बात करने वाले हैं दो स्टॉक के बारे में, ठीक है। पेनी स्टॉक बिलो 1 रुपी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो हो सकता है, तो अंत तक देखना, ठीक है। मुझे कैसे इन्वेस्टमेंट करना पसंद है penny stocks में, अगर आप मुझे फॉलो करते हो डेफिनेटली आप इस, आ, रूल को भी फॉलो करोगे और मेरे विचारों को भी फॉलो करोगे कि कैसे मैं इन्वेस्टमेंट करता हूँ penny stocks में और मुझे टेंशन नहीं होती एक रुपये की भी। अगर आप फॉलो करोगे तो डेफिनेटली पैसा ग्रो होगा, नहीं होगा तब बात करना, लेकिन रूल को पहले फॉलो करना सीखो। तो देखो रूल क्या है, पहले रूल शेयर करने से पहले देख सकते हो ये कुछ स्क्रीनशॉट है, ठीक है। इन्होंने इस स्टॉक के बारे में पूछा है और इन्होंने इस स्टॉक के बारे में पूछा है, ठीक है। दोनों penny stock below 1 rupee है। अभी अब इन दोनों स्टॉक्स में क्या करना है जान लेते हैं और अंत तक वीडियो देखना कुछ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है अगर आप पेनी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो पहला स्टॉक है वह Pazel International ltd है। ये पीलर रीज़न के वजह से ये स्टॉक सस्पेंड कर दिया गया है। अब आता है क्वेश्चन दोस्तों, ये स्टॉक सस्पेंड हो गया तो क्या स्टॉक दोबारा से stock market में ट्रेड करेगा? तो कुछ अपडेट स्टॉक के बारे में आपको दे दूं पहले तो। देखो ये मैंने आपको जैसे बहुत बार बोला हुआ है, बहुत सारे पेनी स्टॉक सस्पेंड होंगे आपकी जर्नी में, बहुत सारे पेनी स्टॉक सस्पेंड होंगे, उससे डरना नहीं है आप लोगों को। जो डर गया वो पेनी स्टॉक में कभी पैसा इन्वेस्ट नहीं कर पाएगा। इसलिए तो जो सेट ऑफ रूल बनाए मैंने, 2% ऑफ your monthly income invest करो पेनी स्टॉक में, या फिर डे ट्रेडिंग में जितना लॉस सहन करते हो आप ले सकते हो उतना इन्वेस्टमेंट करो पेनी स्टॉक में। और फिर देखो कि आपका जो डर है ना, जो फियर है stock market से रिगार्डिंग पेनी स्टॉक, वो दूर हो जाएगा और फिर आपकी पूरी दुनिया बदल जाएगी, ठीक है। क्योंकि सिर्फ आपको अपना डर के ऊपर काबू करना है penny stocks में और ट्रेडिंग में। अगर आपने वो कर लिया तो डेफिनेटली आप भी मास्टर, मास्टरी कर सकती हो, मेरे ख्याल से अच्छा खासा पैसा कमा सकती हो। तो यहाँ देखो ये जो स्टॉक है Pazel International, ये 2013 में SPLIT मारा था और DIVIDEND भी दिया था इसने, ठीक है। ये आपको क्यों दिखा रहा हूँ, ये इसलिए दिखा रहा हूँ कि देखो भाई ये कंपनी वो थी जो आपको DIVIDEND भी दे रही थी और साथ में SPLIT भी मारा था इसने। और ध्यान रखना एक पेनी स्टॉक और है ये मिक इलेक्ट्रॉनिक्स, ये स्टॉक भी एक साल पहले सस्पेंड हुआ था और दोबारा स्टॉक की लिस्टिंग की गई है, ठीक है। दोबारा स्टॉक की लिस्टिंग की गई है। स्टॉक का प्राइस आज इक्कीस रुपये ट्रेड कर रहा है। और जब आपको वीडियो बना के मैंने अपडेट दिया था स्टॉक के बारे में तो उस समय 85 पैसे का इसमें ट्रेड कर रहा था। जब सस्पेंड हुआ था तो एक रुपये तीस पैसे का स्टॉक था, आज इक्कीस रुपये का है, ठीक है। तो बहुत सारे स्टॉक्स सस्पेंड होने के बाद दोबारा रिलीज़ करे जाते हैं, ठीक है। तो घबराना नहीं है, अगर सस्पेंड हो भी गया तो वो रूल आपको हेल्प करेगा दूसरे पेनी स्टॉक से पैसे कमाने में, ठीक है। जैसे बहुत सारे पेनी स्टॉक है, 10 सेलेक्ट करोगे तो दस में से छः जीरो हो जाएंगे, लेकिन चार पाँच आपका पैसा इतना मल्टीप्लाई करेंगे जिसकी कोई लिमिट नहीं होने वाली है। अगर आप मेरे पेनी स्टॉक के वीडियो देखते हो या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम को पेज को फॉलो करते हो तो वहाँ भी मैंने कुछ ना कुछ अपडेट देता रहता हूँ। देखो इस पेनी स्टॉक ने यहाँ लो था या हाई बना दिया, तो वो क्यों बनाता हूँ, ताकि आपको मोटिवेशन मिले कि पेनी स्टॉक में पैसा बनता है, बस थोड़ा टाइम और आपको रूल फॉलो करने पड़ेंगे। जो टाइम दे सकता है डेफिनेटली ग्रो करेगा, जो नहीं दे सकता वो तो यही बोलने वाला है पेनी स्टॉक बेकार होते हैं। अब मर्जी आपकी कि आप कहाँ कैटेगरी में फॉल करते हो। दोस्तों आप लोग जो क्वेश्चन पूछ रहे थे इस स्टॉक के बारे में क्वेश्चन पूछ रहे थे, Quadrant Televenture, ये स्टॉक भी ऑलमोस्ट दोस्तों बहुत सालों से सस्पेंड कैटेगरी में चल रहा है। मतलब जीएसएम कैटेगरी का स्टॉक है, अकाउंट में ट्रेडिंग नहीं हो पाती है, स्टॉक में बाय सेल करना आसान नहीं होता है, ठीक है, और बहुत बार स्टॉक सस्पेंड हो चुका है। पर्सनली ये स्टॉक मैंने उन्नीस पैसे में अपने पोर्टफोलियो में ऐड किया था, अभी फोर्टी फोर पैसे ट्रेड कर रहा है। और जैसे आज स्टॉक में ट्रेडिंग स्टार्ट हुई, स्टॉक अपर सर्किट में क्लोज हुआ, ना कि लोअर सर्किट में। तो देखो यार, अगर ये स्टॉक आपको मिलता है, मौका है तो बाय कर लेना, लेकिन जो रूल मैंने आपको बताया प्लीज़ उसको फॉलो कर लेना और ध्यान रखना ये स्टॉक में वो वाला पैटर्न नहीं बना है, ठीक है। जिस पैटर्न को मैं फॉलो करता हूँ, जो पैटर्न मैंने इंडिया इन्फो में चेकआउट किया था, पीएमसी में चेकआउट किया था, आपका विकास लाइफ केयर में, आपका जो ट्राइडेंट में, आपका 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 तीन चार स्टॉक्स और याद नहीं आ रहे, ऊर्जा ग्लोबल, सिंटेक्स, वो वाला पैटर्न स्टॉक में नहीं बना है, ठीक है। तो ये स्टॉक को आप सिर्फ इन्वेस्टमेंट करोगे इसके चार्ट पैटर्न को देख के, और सबसे इंपॉर्टेंट ये स्टॉक बार बार सस्पेंड होता है, दोबारा मार्केट में ट्रेडिंग करना इसमें स्टार्ट हो जाती है। लास्ट एक साल से मैं देख रहा हूँ, तो ये भी अपने आप में एक बड़ी बात है कि स्टॉक सस्पेंड होता है, दोबारा स्टॉक में ट्रेडिंग स्टार्ट होती है, दोबारा स्टॉक अपर सर्किट में लग जाता है। तो क्या चल रहा है, आप खुद अपने आप से पूछो क्या चल रहा है, कुछ ना कुछ तो खिचड़ी पक रही है ना। और लास्ट देखो चार साल से स्टॉक, मतलब तीन चार साल से एक ही प्राइस में ट्रेड कर रहा है, ठीक है, आपके सामने है स्क्रीन देख लो, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है, इसलिए स्टॉक में आप चाहो तो जो मनी मैनेजमेंट का रूल बताया है, जो भी आपकी मंथली इनकम है, जो डे ट्रेडिंग में लॉस लेते हो, उतना इन्वेस्टमेंट करके छोड़ दो, बस ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। बाकी दोस्तों इस वीडियो का यहीं समाप्त करता हूँ। चाहो तो आप हमें, आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन कर सकते हो, लिंक्स नीचे मिल जाएंगे। और ट्विटर पेज भी है Vivek Rana दो सौ नौ करके, उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, या फिर इंस्टाग्राम पेज है वहाँ भी आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। हर संडे जो प्राइवेट क्लास होती है, अगर आपको उसके लिंक्स चाहिए तो आप डायरेक्टली रीच आउट कर सकते हो। We are stocks करके हमारा इंस्टाग्राम पेज है। इस संडे की जो क्लास थी मैंने लिंक्स लोगों को दे दी है। दे दिए का मतलब ये नहीं कि मैंने इस बार पर्सनल मैसेज किया है, इसमें मैंने अपनी स्टोरी में उसको डाला था, ठीक है। तो स्टोरी से आप क्लिक करके उस लिंक को रिसीव कर सकते थे। अगली बार जो क्लास बनेगी उसके लिंक्स मैं आपको मैसेज के माध्यम से दे दूंगा, तो आप डेफिनेटली मेरे को लाइक करने के बाद शेयर कर सकते हो फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप के माध्यम से, मुझे रीच आउट कर सकते हो कोई भी एक माध्यम के थ्रू, ठीक है। It could be Twitter या फिर आपका टेलीग्राम हो सकता है या फिर आपका इंस्टाग्राम पेज हो सकता है, लिंक्स नीचे मिल जाएंगे। चलो बाय बाय, टेक केयर। और जो रूल बताया प्लीज़ उसको फॉलो कर लेना, उसको फॉलो कर लेना, ठीक है। चलो बाय।